भूपेंद्र जी, बड़ी जिम्मेदारी लगातार चुनाव के दौर में आप चलते भी रहे हैं और जब जब जिम्मेदारी मिली है बखूबी आपने जिम्मेदारी निभाई है, लेकिन एक बार फिर आपके पास वही चुनाव प्रबंधन की जिम्मेदारी है और चार जगह चुनाव होने जा रहे हैं।
देखिए, चुनाव प्रबंधन में एक पूरी टीम काम करेगी और पूरी टीम मिलके उसको करेगी और उस टीम में मैं भी हूँ। और चुनाव में प्रबंधन की दृष्टि से जो जो चीज़ें आवश्यक हैं वो हम सब लोग देखेंगे और सभी सीटों पर भारतीय जनता पार्टी चुनाव जीते, ये हम लोगों की कोशिश होगी।
आ, लेकिन हमने देखा है दमोह की बात भी आ जाती है, हालांकि वो अलग रहा, फिर उसके बीच में अट्ठाईस भी हमने देखा जहां आपने जीता भी, सरकार भी बनाई, लेकिन ये चुनाव कुछ अलग होंगे क्योंकि अलग तरह के मुद्दे भी हैं, महंगाई जैसे मुद्दे भी हैं सामने, तो बड़ा चैलेंज भी होगा।
देखिए, चुनाव तो हमेशा कोई भी हो चुनौतीपूर्ण होता ही है, परंतु मतदाता इस बात को जानता है कि राज्य में जिस दल की सरकार होती है उस दल का विधायक सांसद होता है तो क्षेत्र में विकास होता है। और हमारी सरकार ने इन डेढ़ वर्षों में जो काम किया है और पंद्रह वर्षों में जो काम किया है वो सारा काम जनता के बीच में हम लेके जाएंगे। माननीय मोदी जी ने प्रधानमंत्री के रूप में हमारी देश की सरकार ने जो काम किया है वो हम जनता के बीच में लेके जाएंगे और हम लोगों को पूरा विश्वास है कि जनता का जन समर्थन मिलेगा। अभी माननीय मुख्यमंत्री जी का जनदर्शन कार्यक्रम अनेक क्षेत्रों में हुआ है और उसमें जिस तरह से जन सैलाब उमड़ा है, जिस जन सैलाब आया है, इससे ये लगता है कि बड़ी अच्छी जीत भारतीय जनता पार्टी की सब स्थानों पर होगी।
लेकिन Congress कहीं शायद उत्साह वही दमोह के कारण उत्साह में नजर आ रही है, तो हालांकि कमलनाथ जी अभी आने की बात करें दिखाई नहीं दे रहे हैं, पर कह रहे हैं कि हमारा एक इस तरह का मैनेजमेंट है, इस तरह से हमने तैयारी की, मैनेजमेंट का जिम्मा आपके पास भी है और Congress भी कहती है कि हम मैनेजमेंट से चुनाव जीतते हैं।
देखिए, Congress तो हमेशा मैनेजमेंट से ही चुनाव जीतने की बात करती है, ज़मीनी स्तर पर उनका कोई नेटवर्क है नहीं। और दिग्विजय सिंह जी भी जब वो दो हज़ार अंठानवे में ये बात कहते थे कि चुनाव तो मैनेजमेंट से जीता जाता है, पर 2003 में Congress का सफाया हो गया था, वो मैनेजमेंट सब फेल हो गया था। तो इसलिए चुनाव जो है वो मैनेजमेंट उसका एक व्यवस्थाओं का हिस्सा होता है, पर आप अकेले मैनेजमेंट से चुनाव नहीं जीत सकते, जनता का जन समर्थन मिलना आवश्यक होता है। और Congress जिस तरह से राज्य में बटी हुई है, कई टुकड़ों में बटी हुई है, जिस तरह से हर दिन Congress टूट रही है, जिस तरह से Congress में देश विरोधी लोगों को Congress पार्टी में प्रवेश दिया जा रहा है, मतलब आज Congress की देश में ये हालत हो गई है कि कन्हैया कुमार जैसे लोगों को वो अपना नेता मान रहे हैं।
तो जिस पार्टी की ये हालत हो जाए, जो एक समय देश की सबसे बड़ी पार्टी थी, जिस पार्टी को कन्हैया कुमार को नेता मानना पड़े, उस पार्टी की वर्तमान स्थिति क्या होगी और भविष्य क्या होगा। कैप्टन अमरिंदर अमरिंदर सिंह ने कहा ही है कि राहुल गांधी और प्रियंका गांधी को राजनीति का अनुभव नहीं है। और अभी पंजाब में जो घटनाक्रम हुआ वो हम सबके सामने आ गया कि दो दिन तीन दिन में पूरी Congress कई टुकड़ों में चली गई। वही स्थिति मध्य प्रदेश की है। मध्य प्रदेश में Congress में जितने भी धड़े हैं, कोई सक्रिय नहीं है, कोई काम नहीं कर रहे हैं और इसलिए मध्य प्रदेश में Congress इस समय बुरी हालत में है।
ये प्रबंधन की जो जिम्मेदारी है आपके पास, ये किस तरह की होगी? क्या और भी लोग आपके साथ होंगे?
नहीं, एक पूरी
क्या इसमें किस तरह की भूमिका आपकी रहेगी?
एक पूरी टीम पार्टी बनाती है, अध्यक्ष जी बनाते हैं और वो पूरी टीम जो रहती है, आठ दस बारह लोग रहते हैं और बैठ के हम लोगों का काम चुनावी साहित्य है, पार्टी के जो चुनावी कार्यक्रम है, नेताओं के दौरों के कार्यक्रम है, प्रचार सामग्री है, ये सब चीज़ें जो होती हैं इनका प्रबंधन का काम हम लोग देखते हैं और जो उपलब्धियां हैं वो जनता तक पहुँचे, एक पूरा कैलेंडर बनाते हैं चुनाव का। तो इस तरह से प्रबंधन का काम एक टीम के रूप में हम लोग करते हैं।
बिल्कुल प्रेरणा, आप तो देखा होगा आपने, भूपेंद्र जी हमेशा अलग अलग जिम्मेदारियों में नजर आए हैं।
जी।
हमने सिंहस्थ से लेकर यहाँ तक उनको देखा है, जो भी बड़ी जिम्मेदारी सौंपी है उसको बखूबी उन्होंने निभाया है और एक बार फिर प्रबंधन की जिम्मेदारी उनके पास है, क्योंकि ये चार जगह जहाँ तीन विधानसभा और एक लोकसभा में चुनाव होना है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत जिम्मेदारी इसमें निभाना होगा, क्योंकि एक तरह से कहा जाए तेईस के पहले ये सेमीफाइनल।
हुँ। जी।